CNE News में आप सभी का स्वागत है और अब लेते हैं खबर विशेष की ये खबर।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को आर्थिक समर्थन देने के लिए phone number nine zero four one zero nine eight two four eight का उपयोग कर सकते हैं।
आज हमारी बात हो रही है डॉक्टर शीनू से और इनके पतिदेव सुशील अग्रवाल से। अब से पहले तक हमारी मुलाकात इनकी इनके साथ धवन साहब के यहाँ होते थे, जो पूर्व केंद्रीय मंत्री हरमोहन धवन साहब हैं, उनके घर पे, उनकी कोठी पर। वहाँ पर ये लोग काफ़ी समय से धवन साहब के साथ जुड़े हुए थे और धवन साहब जिस पार्टी में गए, जैसे भी गए, ये लोग साथ साथ रहे। कभी इन्होंने उनका साथ नहीं छोड़ा, जबकि उनके कई ऐसे लोग हैं जो बहुत खास हुआ करते थे, वो साथ छोड़ के चले गए थे। लेकिन सुशील अग्रवाल और शीनू, डॉक्टर शीनू, कभी उनका साथ नहीं छोड़ा। जब धवन साहब ने धवन नेचर की ओर शुरुआत करी थी तो उनके इस कार्यक्रम में भी बहुत ही तन्मयता से लगे हुए थे। फिलहाल धवन साहब अब इस दुनिया में नहीं रहे, इन्होंने भाजपा ज्वाइन किया है पिछले दिनों। भाजपा का जो उम्मीदवार है वो संजय टंडन है और इसी दौरान इन लोगों का भाजपा से जुड़ना एक बहुत बड़ी बात है। सबसे पहले हम सीनू अग्रवाल से बात करेंगे कि भाजपा में जुड़ने का कारण क्या देखा सीनू जी आपने?
भाजपा में जुड़ने का कारण यही है कि जो मोदी जी की नीतियाँ हैं, आज के समय में मुझे नहीं लगता है कि कोई भी आजकल एक हाउस वाइफ से भी अगर आप पूछ लें तो वो भी अयोध्या जी में जो राम मंदिर इन्होंने बनाया है उससे सब खुश हैं। तो एक छोटी से छोटी चीज़ हो चाहे बड़ी से बड़ी चीज़ हो, भाजपा की टक्कर के टक्कर में कोई है ही नहीं आज के समय में। तो 370 वाला मसला हो, अयोध्या जी का मसला हो, कोई भी मसला हो, अब जैसे विश्व स्तर पे हम लोगों को कहाँ थे हम लोग और मोदी जी की वजह से आज हम कहाँ हैं।
जी।
पूरा विश्व अब अब जानता है कि भारत भी एक देश है जो तरक्की कर रहा है और तरक्की कर गया है।
बिल्कुल।
तो हमें ये था कि हमें किसी अच्छी पार्टी, क्योंकि हमें काम तो करना ही था, हम लोगों के लिए काम करना चाहते थे, एक प्लेटफॉर्म चाहिए था, तो भाजपा से अच्छा विकल्प हमें कुछ नहीं लगा।
बिल्कुल। धवन साहब के साथ आप लोग काफ़ी दिन रहे, राजनीतिक तौर पे जुड़े, उन्होंने जो धवन नेचर की ओर की शुरुआत करी, इसको लेकर के भी बहुत बड़ा योगदान है आप दोनों का, सुशील जी का भी और आपका भी।
जी। जी। जी।
जो सेवा भाव है धवन साहब में, उसको किस तरह से आप भाजपा में रह करके कर पाएंगे?
जी।
क्योंकि भाजपा एक बहुत बड़ी पार्टी है, यहाँ पे पता नहीं कितने लोगों को कितने किस तरह से तवज्जो मिलती है।
किस तरह से इसको आप कर पाएंगे?
जी, भाजपा का जहाँ तक सवाल है, हम लोगों ने पहले भी भाजपा में काम किया है। जैसे धवन साहब जब भाजपा में थे तो हम तब भाजपा में ही थे। उनकी वर्किंग, वही मैं आपको बता रही हूँ कि उनकी उन, भाजपा का विकल्प ही कुछ नहीं है, क्योंकि हमने काम किया भाजपा में तो हमें पता चला कि भाई भाजपा का काम करने का तरीका ही कुछ और है।
बिल्कुल, मुझे ध्यान आ रहा है कि अमृतसर में जब ये जेटली जी चुनाव लड़ रहे थे तो आप लोगों को वहाँ मैंने देखा था।
जी। जी जी बिल्कुल, चाहे वो यहाँ पे कैंपेन हो, चाहे वो जेटली जी का अमृतसर में हो, चाहे हिमाचल में हो, हम लोग सब जगह गए थे। ये भाजपा वाले अपने कार्यकर्ता को बहुत प्यार से रखते हैं और बहुत प्यार से काम करवाते भी हैं, तो वहाँ काम करने का मज़ा भी आता है।
काम करने का मजा भी है। अब हम सुशील अग्रवाल जी से बात करेंगे। सुशील जी, यही सवाल कि भाजपा से तो पहले से जुड़े हुए थे, बीच में धवन साहब के साथ चले गए और फिर भाजपा में आप आ चुके हैं, तो वो क्या खूबसूरती है भाजपा में जो कि आप कांग्रेस में नहीं जा करके, आम आदमी पार्टी में नहीं जा करके और आप फिर जुड़ गए भाजपा से?
हमारा भाजपा से तो शुरू से ही लगाव है, लेकिन हम धवन साहब के साथ जुड़े। धवन साहब तो अपने आप में ही एक पार्टी थे, तो धवन साहब के साथ जुड़े तो जैसे धवन साहब कहीं गए तो हम भी चले गए, धवन साहब के साथ ही काम किया, जो लोगों की सेवा करने का मौका मिला वो किया। तो अब जैसे धवन साहब का स्वर्गवास हो गया है तो हम दोबारा भाजपा में ही आना हमने बहुत बढ़िया समझा, क्योंकि भाजपा के साथ हम पहले भी काम कर चुके हैं। भाजपा का जो काम करने का तरीका है वो बहुत बढ़िया है और भाजपा एक राष्ट्रवादी पार्टी है और लोगों के लिए काम करती है। और अपने मोदी जी जो हैं वो देश के हित के लिए सख्त फैसले लेने में सक्षम हैं, जो इस वक्त और कोई नहीं है देश में।
शीनू जी, आपसे सवाल है कि आप जो चुनाव प्रचार चल रहा है, आप बहुत जगह गए भी होंगे, क्या माहौल लगता है भाजपा को लेकर के और कांग्रेस को लेकर?
जी। बहुत ही सुंदर माहौल है इस वक्त तो। जैसे कि मैंने अभी जिक्र किया था आपसे कि राम मंदिर बना है, तो राम मंदिर को लेके ही लोग इतने उत्साहित हैं। जो काम देखिए आप कितने वर्षों से नहीं हो पाया, ये मोदी जी ने कर दिया। और ये धारा 370 हो, ट्रिपल तलाक है, ऐसे बहुत बहुत सारे मसले हैं जो मोदी जी ने हर एक तबके को टच किया है। कुछ ना कुछ काम ऐसा किया है उन्होंने कि हर बंदा ये फील करता है कि मोदी जी ही हैं जो कुछ कर सकते हैं, जो स्ट्रॉन्ग और सख्त फैसले ले सकते हैं।
आपने अभी तक जितना जितनी बातें कही मोदी जी को लेकर के, लेकिन लोकल लेवल पर आपको क्या लगता है कि काम हुआ पिछले दस सालों में?
लोकल लेवल में तो आपको पता ही है कि क्या क्या हुआ है और क्या नहीं हुआ है। इसीलिए शायद पार्टी ने ये सोच समझ के इस बार लोकल कैंडिडेट उतारा है कि लोकल कैंडिडेट हमेशा लोगों में रहे, लोगों की सुने और लोगों के लोकल मसले उसे वैसे भी पता होते हैं। जैसे वो घर से निकलता है, जब गाड़ी में बैठ के वो निकलता है उसको पता है कि बाहर ट्रैफिक की भी समस्या है, बाहर और किस चीज़ की समस्या है। जब वो निकलेगा हर रोज़ तभी उसे पता चलेगा। तो लोकल बंदा इस बार आने से हम लोग बहुत खुश हैं।
किरण खेर को भी लोकल ही कहा जाता था।
सर, लोकल होने में और वहाँ रहने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
बिल्कुल। सुशील जी, आपसे हम जानना चाहेंगे कि पिछले दस सालों में चंडीगढ़ शहर की जनता ने छित्तर खाए बहुत ज़्यादा। इस बार लोकल कैंडिडेट हैं जिनको एकदम सही में लोकल कैंडिडेट हम कह सकते हैं संजय टंडन को। क्या उस छित्तर से जो घायल जनता है, मरहम पट्टी की संभावना है कहीं कि जो छित्तर खाए हुए घायल लोग हैं उनको मरहम पट्टी करने की ज़रूरत है?
वो छित्तर वाली बात तो मैम बींगा पंजाबी उनकी स्लैंग में ये बात आ गई, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं थी। लेकिन जहाँ तक संजय टंडन जी का सवाल है, संजय टंडन जी इस शहर के रहने वाले हैं और उन्होंने 10 साल अध्यक्ष के तौर पे भाजपा का काम, कार्यभार संभाला है। तो वो दस साल से लोगों के बीच में जाते रहे हैं और उनके काम करते रहे हैं और वो हर वक्त लोगों के लिए अवेलेबल हैं। उनको जब फ़ोन करो वो फ़ोन भी उठाते हैं, बात करते हैं और जो भी कोई मसला है उसको हल करने की पूरी कोशिश करते हैं और उसको हल करवाते हैं। तो इसलिए अब जब चंडीगढ़ के लोगों को मौका मिला है कि उनको हम ताकत दें ताकि वो और काम करवा सकें, तो चंडीगढ़ के लोगों को चाहिए कि उनको और ताकत दें ताकि वो हर लेवल पे जाके, ऊंचे से ऊंचे लेवल पे जाके चंडीगढ़ के लिए काम कर सकें और चंडीगढ़ के लोगों का भला कर सकें।
तो आपने सुना सुशील अग्रवाल को और डॉक्टर शीनू को, जो धवन साहब के साथ रहते हुए जो सीखा उन्होंने और उसके बाद वहाँ से जो इनको सलाह मशवरा के बाद इन्होंने भाजपा ज्वाइन किया है और हमें लगता है कि भाजपा में रह कर के ये लोग समाज के लिए भी काम कर पाएंगे, लोगों के लिए काम करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you Madhukar ji, thank you.
धन्यवाद।
CNE news के साथ बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।